Hey guys, welcome back to my channel Bansal Biology. आज का जो वीडियो है इसमें हम WESTERN BLOTTING के बारे में देखने वाले हैं। So let's get start with the lecture guys. अगर हम WESTERN BLOTTING देखें तो ये की जाती है for the detection of specific protein जो कि एक टिश्यू के होमोजेनेट में प्रेजेंट होगा, एक्सट्रैक्ट में प्रेजेंट होगा। कहने का मतलब है कि अगर मेरे पास यहाँ पर एक सैंपल है जिसके पास बहुत सारे यहाँ पे प्रोटीन्स प्रेजेंट है और मुझे यहाँ पर जानना है कि स्पेसिफिक प्रोटीन जो मुझे चाहिए क्या वो इस सैंपल में प्रेजेंट है, येस और नो, इस चीज़ को डिटेक्ट करने के लिए हम WESTERN BLOTTING कर सकते हैं। WESTERN BLOTTING technique में सबसे पहले हम क्या करेंगे, प्रोटीन के सैंपल में प्रोटीन्स को सबको एक्सट्रैक्ट करेंगे, जितने भी प्रोटीन्स हैं उन सबको हम एक्सट्रैक्ट करेंगे। उन प्रोटीन्स को फिर हम सेपरेट करेंगे। सेपरेट किस पे किया जाएगा, जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस पे किया जाएगा। हम यहाँ पर लेंगे पॉलीएक्रिलामाइड जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस और यहाँ पर हम प्रोटीन को सेपरेट करते हैं। अगर हम पॉलीएक्रिलामाइड जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस की बात करें तो उसमें एक मॉलिक्यूल को यूज किया जाता है जिसका नाम होता है सोडियम डोडेसाइल सल्फेट, SDS। ये SDS क्या करता है, ये जो प्रोटीन है इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज लगा देता है, क्योंकि ये खुद जाके प्रोटीन पे बाइंड कर जाता है, जिसकी वजह से नेगेटिव चार्ज आ जाएगा प्रोटीन के ऊपर। तो ये सभी प्रोटीन के ऊपर नेगेटिव चार्ज लगा देगा। अब यहाँ पे अगर हम देखें जब ये प्रोटीन सेपरेट हो रहे होंगे तो ये किस बेसिस पे सेपरेट होंगे, प्रोटीन यहाँ पे सेपरेट होंगे on the basis of their molecular weight. जो यहाँ पर प्रोटीन छोटे साइज का होगा वो यहाँ पर दूर तक मूव कर जाएगा, वहीं यहाँ पे ऐसा प्रोटीन जिसका साइज ज्यादा होगा वो ऊपर ही रह जाएगा। यहाँ पर नीचे की तरफ हमने एनोड लगाया है जिसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज है। हमने नीचे की तरफ एनोड क्यों लगाया, क्योंकि प्रोटीन के पास फिलहाल खुद के पास SDS होने की वजह से नेगेटिव चार्ज प्रेजेंट है और हमें पता है अपोजिट अट्रैक्ट्स ईच अदर, तो प्रोटीन नेगेटिव चार्ज होगा तो एनोड की तरफ खींचा चला जाएगा और मॉलिक्यूलर वेट के हिसाब से सारे के सारे यहाँ पर क्या होने लग जाएंगे, डिफरेंस आ जाएगा सब में और यहाँ पे हमें बैंड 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 मिलते चले जाएंगे। इसके बाद अब हमें जो WESTERN BLOT करना है, ये तो हमारा अभी हो गया कि जितने भी सैंपल में प्रोटीन्स थे हमने बस उन्हें ही सेपरेट किया है। अब इसके बाद यहाँ पर हमें असल में WESTERN BLOTTING करनी है। तो जब हमें WESTERN BLOTTING करनी होती है तब हम यहाँ पे जो प्रोटीन्स है उनको ट्रांसफर कर देते हैं। प्रोटीन्स को हम ट्रांसफर कहाँ कर देंगे, एक मेम्ब्रेन पे ट्रांसफर कर देंगे जेल से। ये मेम्ब्रेन किस चीज़ की हो सकती है, या तो ये नाइट्रोसेल्यूलोज मेम्ब्रेन हो सकती है या फिर ये PVDF membrane हो सकती है। इस पे इन प्रोटीन्स को ट्रांसफर कर दिया जाएगा। अब ट्रांसफर किस तरीके से करेंगे, इस प्रोसेस को सबसे पहली बात बोला जाता है इलेक्ट्रोब्लॉटिंग। इसको क्या बोला जाएगा, यहाँ पर इलेक्ट्रोब्लॉटिंग बोला जाता है। इस टेक्निक में यहाँ पर क्या किया जाएगा, ध्यान से हम समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहली बात हमें अभी भी याद रखना है, प्रोटीन के ऊपर कौन सा चार्ज प्रेजेंट है, नेगेटिव चार्ज प्रेजेंट है।
तो यहाँ पर हम करने क्या वाले हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरफ जेल प्रेजेंट है, इसके जस्ट ऊपर ब्लॉटिंग मेम्ब्रेन प्रेजेंट है। दोनों तरफ हम फिल्टर पेपर लगा देंगे और स्पॉन्ज लगा देंगे। और यहाँ से हम क्या पास करने वाले हैं, यहाँ से हम पास करेंगे करंट को, जिसमें मैंने जो नेगेटिव इलेक्ट्रोड है वो नीचे की तरफ लगाई है और पॉजिटिव इलेक्ट्रोड ऊपर की तरफ लगाई है। इसका रीजन ये है कि मुझे यहाँ पर प्रोटीन को जेल से ब्लॉटिंग मेम्ब्रेन पे लेकर जाना है, तो ब्लॉटिंग मेम्ब्रेन की तरफ पॉजिटिव चार्ज होना चाहिए, तभी तो नेगेटिवली चार्ज प्रोटीन ऊपर की तरफ अट्रैक्ट होंगे, तभी तो वो ऊपर जाएंगे। तो ब्लॉटिंग मेम्ब्रेन की तरफ होता है पॉजिटिव चार्ज, जेल की तरफ होता है नेगेटिव चार्ज, और प्रोटीन जो है वो पॉजिटिव के तरफ मूव करेगा। तो यहाँ पर ये क्या करने लगेगा, जेल से ब्लॉटिंग मेम्ब्रेन की तरफ मूव करने लगेगा, क्योंकि यहाँ पे हमने लगा रखा है करंट, तो ये ऊपर की तरफ मूव करेगा। और यहाँ पे अब प्रोटीन्स कहाँ आ जाएंगे, ब्लॉटिंग मेम्ब्रेन पे आ जाएंगे। इस प्रोसेस को इलेक्ट्रोब्लॉटिंग कहा जाता है। एक बार यहाँ पर अब मेम्ब्रेन पे प्रोटीन आ चुके हैं तो बहुत सारी जगह ऐसी अभी भी मेम्ब्रेन पे प्रेजेंट होगी जो खाली होगी और हमें यहाँ पे फॉल्स रिजल्ट नहीं चाहिए। तो यहाँ पर जो भी मेम्ब्रेन में जो भी जगह खाली प्रेजेंट है ना, हम उसे ब्लॉकिंग एजेंट से फिल कर देंगे ताकि हमें आगे जाके कोई भी फॉल्स रिजल्ट ना मिले। ब्लॉकिंग एजेंट के लिए हम बीएसए को यूज कर सकते हैं या फिर हम यहाँ पर मिल्क को यूज कर सकते हैं। ये यहाँ पर जाके मेम्ब्रेन पे बाइंड कर जाएगा, जहां जहां भी हमारा प्रोटीन बाइंड नहीं हुआ उन सारी जगह पे ये जो मॉलिक्यूल है, जो प्रोटीन है, ये जाके बाइंड हो जाएंगे। इसके बाद अब हम यहाँ पर इस मेम्ब्रेन पे ऐड करवाएंगे प्राइमरी एंटीबॉडीज को। ये जो एंटीबॉडी होगी वो स्पेसिफिक होगी उस प्रोटीन से जो हमें डिटेक्ट करना है, तो ये सिर्फ और सिर्फ उसी प्रोटीन से जाके बाइंड करेगी, बाकी किसी से बाइंड नहीं करेगी। तो हम यहाँ पे प्राइमरी एंटीबॉडी को ऐड करेंगे। इसको हम यहाँ पर रूम टेम्परेचर पे वन आवर पे रख सकते हैं ताकि ये बाइंड हो जाए, और उसके बाद हम वॉश ऑफ कर देंगे ताकि जितनी भी एक्स्ट्रा एंटीबॉडीज है वो सब निकल जाए और हमें यहाँ पे फॉल्स रिजल्ट नहीं मिले। तो यहाँ पर अब एक बार ये प्राइमरी एंटीबॉडी आ गई, इसके बाद हम यहाँ पर ऐड करेंगे सेकेंडरी एंटीबॉडी को। सेकेंडरी एंटीबॉडी जो है वो प्राइमरी एंटीबॉडी से बाइंड हो सकती है। यहाँ पर जो सेकेंडरी एंटीबॉडी है उसमें स्पेशल क्या है कि ये एक एंजाइम के साथ कपल होती है। एंजाइम यहाँ पे जनरली होता है हॉर्स रेडिश परऑक्सीडेज। तो ये जो सेकेंडरी एंटीबॉडी है ये सिर्फ वहीं पे आके बाइंड करेगी जहां पे प्राइमरी एंटीबॉडी प्रेजेंट है, इसलिए प्राइमरी एंटीबॉडी से बाइंड करती है। बाकी सारी जगह आप देख सकते हो खाली है, बस वहीं पे आके बाइंड करेगी जहां पे प्राइमरी एंटीबॉडी आके बाइंड की है। अब यहाँ पर मुझे रिजल्ट शो करने के लिए मैं यहाँ पर कोई ऐसा सबस्ट्रेट पुट करूंगी जो इस एंजाइम के द्वारा प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो सकता है।
अब ये जो प्रोडक्ट होगा ये लुमिनेसेंस प्रोडक्ट होगा, यानी कि ये यहाँ पर कलर रिलीज करेगा, यहाँ पे ये कलर्ड शो होगा या फिर ये लुमिनेसेंस रिलीज करेगा, जिसकी वजह से मुझे यहाँ पे पता चलेगा अच्छा इस जगह पे यहाँ पर मुझे कुछ तो शो हो रहा है, यानी कि यहाँ पर आके जो बॉडीज एंटीबॉडीज है वो बाइंड की होगी, तो इस रीजन में यहाँ पर क्या प्रेजेंट होगा, टारगेट प्रोटीन प्रेजेंट होगा। हम यहाँ पर डिटेक्शन करते कैसे हैं, ये जो मेम्ब्रेन है इसको मैं यहाँ पर फोटोग्राफिक फिल्म के साथ प्लेस कर दूंगी, जिसकी वजह से यहाँ पर ये जो फोटोग्राफिक फिल्म है जब मैं इसको एक्सरे में देखूंगी तो मुझे स्पेसिफिक जगह पे यहाँ पर बैंड्स दिखेंगे। बैंड्स मुझे सिर्फ और सिर्फ कहाँ पे मिलेंगे, जहाँ पे सबस्ट्रेट जो है प्रोडक्ट में कन्वर्ट हुआ है और प्रोडक्ट कैसा है, लुमिनेसेंट प्रोडक्ट है, तो मुझे यहाँ पर स्पेसिफिक जगह पे बैंड देखने को मिलेंगे। इस तरीके से यहाँ पर ये देखी जाती है। अगर मुझे बैंड दिखा यानी कि इसका मतलब है कि वो स्पेसिफिक प्रोटीन जो मैं ढूंढ रही थी वो इस सैंपल में प्रेजेंट है। अगर मुझे बैंड नहीं मिला यानी कि वो जो स्पेसिफिक प्रोटीन मैं ढूंढ रही थी वो इस सैंपल में प्रेजेंट नहीं है। तो इस तरीके से हम फाइंड आउट कर सकते हैं इस चीज़ को और इस तरीके से WESTERN BLOTTING की जाती है। I hope आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा ये video guys. Thank you so much for watching this video and don't forget to subscribe my channel and share this video with all your friends. Thank you so much guys, bye bye.